Welcome back to my YouTube channel paper hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st semester में है, फर्स्ट ईयर है और फर्स्ट सेमेस्टर है, उसके लिए हम पॉलिटिकल साइंस का पेपर लेकर आए। पॉलिटिकल साइंस याद रखना, पॉलिटिकल साइंस है जिसके हम राजनीतिक विज्ञान बोलते हैं। और इसमें हम MCQ क्वेश्चन देखेंगे। हमने पार्ट वन को पहले से अपलोड कर रखा है, पार्ट वन को, ये पार्ट टू है बेटा। पार्ट वन यदि आप देखना चाहते हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, first year, second year, third year MCQ question. या फिर आप BA by paper hacker YouTube को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहां हमने <clears throat> अलग अलग first year, second year, third year सबके विषय के अलग अलग MCQ क्वेश्चनों के वीडियो बनाकर और नोट्स लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट्स भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पर को ज्वाइन हो जाइए, Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर आपको लिंक मिल जाएंगे जिसमें आप आसानी से नोट्स, रिटन एग्जाम है, लिखित परीक्षा हो रही है या फिर आपके MCQ क्वेश्चन आ रहे हैं, सारी वीडियो आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देना है। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। पहला क्वेश्चन आप देखो, यहाँ हमने चार यूनिट को पहले कवर किया था, आठ यूनिट टोटल दे रखी फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर, ठीक है। तो यहां हम यूनिट नंबर पांच को देखेंगे। चार यूनिट पार्ट वन में, पार्ट वन जो है भाग एक है उसमें अपलोड कर रखी है, ये भाग टू है। अब यहां देखो पहला क्वेश्चन दे रखा है पॉलिटिकल साइंस में, क्या रखा है, संघीय सूची में कितने विषय सम्मिलित हैं। अब आपको बताना है संघीय जो सूची होती है, संघीय सूची जानते हैं आप, उसमें कितने विषय सम्मिलित हैं आपको बताना है, बताइए। तो बेटा सत्तानवे विषय सम्मिलित होता है, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करना संघीय सूची में। राज्य सूची में कितने विषय सम्मिलित हैं बताइए, राज्य सूची में कितने विषय सम्मिलित हैं, तो आपको छियासठ विषय सम्मिलित है, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करना, छियासठ विषय सम्मिलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखिए समवर्ती, यह बोला गया है समवर्ती सूची में कितने विषय सम्मिलित है, बहुत important question है। समवर्ती सूची, राज्य सूची, संघ सूची में सत्तानवे है, ठीक है, याद रखें कितने हैं बेटा, सत्तानवे है। और राज्य सूची में छियासठ है, क्योंकि इस केंद्र है तो बड़ा होगा तो सत्तानवे लगा देना। राज्य में कितने हैं, छियासठ है। यदि समवर्ती सूची की बात करें तो कितने विषय है, ठीक है, सम्मिलित किए गए हैं, तो आप कहोगे वो किए गए हैं बेटा सैंतालीस। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है। अब प्रेजेंट में यदि वर्तमान में बात की जाए सत्तानवे सौ, ठीक है, और इकसठ छियासठ तिरपन ऐसा कुछ होता है, मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, वो एक ट्रिक बता दूंगा, वो आप ध्यान देना, लेकिन इसमें जो है वो आप देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आया, भारत में प्रत्येक व्यक्ति को दोहरी नागरिकता प्राप्त है। भारत में प्रत्येक व्यक्ति को जो दोहरी नागरिकता प्राप्त है वो कितनी प्राप्त है आपको बता रहा है। भारत में प्रत्येक व्यक्ति को दोहरी नागरिकता प्राप्त है, सत्य है या फिर असत्य है? तो आप कहोगे ये असत्य बात है, भारत में दोहरी नागरिकता प्राप्त नहीं है, दो दो नागरिकता आपको प्राप्त नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ बोला गया है मूल अधिकार न्याय, ठीक है, यहाँ कह रहा है योग होते हैं, तो आपको बताना है जो मूल अधिकार होते हैं वो न्याय योग होते हैं, सत्य बात है असत्य बात है? तो आपको बिल्कुल मूल योग न्याय योग होते हैं, और जब भी मूल अधिकार का हमारा उल्लंघन किया जाता है तो आर्टिकल्स ट्वेंटी वो सॉरी थर्टी टू जो हमारा सुप्रीम कोर्ट द्वारा उसको हम न्याय प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। आर्टिकल बत्तीस के तहत हम रिट जारी कर सकते हैं, अपना न्याय मांग सकते हैं कि भाई हमारा न्याय का उल्लंघन, मतलब कि मूल अधिकार का उल्लंघन हो रहा है, आप बताओ तो न्याय करोगे तो आप सुप्रीम कोर्ट इसका न्याय करती है मूल, <clears throat> ठीक है, मूल अधिकार का उल्लंघन होने पर या मौलिक अधिकार का उल्लंघन होने पर। चलो यहाँ कह रहा है नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य है, नीति निर्देशक जो तत्व है वो क्या न्याय योग्य है? तो आपको क्या नहीं, नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं होते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। चलो ये हमारा राष्ट्र, हमारा ये नीति निर्देशक जो तत्व होते हैं वो राज्य, राज्य अपनी जनता के प्रति कुछ अच्छी कार्य करने की सोचता है तो वो नीति निर्देशक तत्वों के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है, इस बात को याद रखना, हाँ ठीक है। जैसे कि आपको दे रखा है चवालीस में, चालीस में, ठीक है, और चवालीस में दे रखा है, चार, चवालीस में आर्टिकल में दे रखा है, ये चीजें हैं, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, इसको देखेंगे। यहां बोला गया है भारत के सभी, देखो भारत के राष्ट्रपति कौन चुनता है, तो भारत के राष्ट्रपति को कौन चुनता है आपको बताना है। अब देखो भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उनको सदन के दोनों जो सदन होते हैं, संसद होता है, संसद के दोनों सदन जो होते हैं, एक होता है, ठीक है, दोनों सदन जो होते हैं संसद के, उन दोनों सदनों के निर्वाचित जो सदस्य होते हैं, मतलब जो चयनित सदस्य होते हैं, और राज्यों के विधानसभाओं और संघीय क्षेत्रों के विधायकों द्वारा, जो विधायक सभा होते हैं विधानसभा द्वारा, तो यहाँ कह रहा है देखो संघीय क्षेत्रों के विधानसभाओं के सदस्यों द्वारा चुने जाते हैं। तो संसद के दोनों सदन, ठीक है, लोकसभा राज्यसभा जिसे बोला जाता है, दोनों सदन और के सदस्य और राज्य के विधानसभाओं के और संघीय क्षेत्रों के विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा राष्ट्रपति को चुना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखो ऑप्शन नंबर डी को लाइक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला, बोला गया है राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए। यदि कोई राष्ट्रपति बनना चाहता है तो उसके आवेदन कोई कर रहा है तो उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए बताइए। तो आप कहेंगे पैंतीस वर्ष उसकी उम्र होनी चाहिए, मतलब कम से कम पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोला गया है कि राष्ट्रपति का महाभियोग लगाने का अधिकार किसको है। तो बेटा जो महाभियोग का अधिकार जो लगाता है <clears throat> वो संसद के दोनों सदन लगा सकते हैं उनके सदस्य, ठीक है। <clears throat> कब लगता है? तो आर्टिकल इकसठ के थ्रू लगता है, महाभियोग, ठीक है, समझ रहे हो, हाँ, इस तरीके को याद रखना है इकसठ के तहत। और क्या क्या होता है महाभियोग में, क्या होता है कि कोई राष्ट्रपति मतलब अपने संविधान का उल्लंघन करता है, कार्य करता है जो संविधान में नहीं है, खिलाफ है उसके, तो उस पर जो सदस्य होते हैं संसद के दोनों सदन के, जो राज्यसभा लोकसभा के, तो उनमें क्या करता है, वो क्या कर देते हैं, कार्रवाई कर देते हैं, भाई भाई ये मतलब इनको क्या है, राष्ट्रपति को हटाया जाए, तो वो चीज होती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन वो चलता है, तो उससे क्या हो जाता है, महाभियोग द्वारा, महाभियोग की प्रक्रिया द्वारा राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है उसके पद से। तो उसके बाद में उस पद को कौन देखेगा, उपराष्ट्रपति देखेगा, ठीक है, उपराष्ट्रपति उसके बाद में वो देखेगा, उसके बाद में छह महीने के अंदर फिर राष्ट्रपति को नया पद घोषित कर दिया जाता है किसी को जो भी बनना चाहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, राष्ट्र, यह बोला गया है भारतीय संविधान में औपचारिक रूप से संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होती है। देखो भारतीय संविधान के औपचारिक रूप से जो संघ की कार्यपालिका जो निहित होती है वो किसमें होती है, तो आप कहेंगे वो होती है राष्ट्रपति में, ठीक है। तो याद रखना जो औपचारिक रूप से कार्यपालिका जो होती है संविधान की वो राष्ट्रपति के ऊपर डिपेंड करती है, शक्ति जो कार्यपालिका की जो शक्ति है वो निहित है, ठीक है। चलो राष्ट्रपति में नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो राष्ट्रपति जो राज्यसभा के अंदर होता है वो बारह सदस्यों को मनोनीत करता है अपने द्वारा, और वही करेगा वो कौन कौन क्षेत्र में करेगा, साहित्य के क्षेत्र में, मतलब जिसको ज्ञान हो साहित्य के क्षेत्र में, चिकित्सालय के क्षेत्र में, ऐसे अलग अलग बारह क्षेत्रों में राष्ट्रपति अपने द्वारा राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत करता है कि भैया इनको बनाओ, उसके बाद में जो बनाए उसको बनाओ, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे द्वारा ये बनाएंगे। तो वो जानकारी देता रहता है राष्ट्रपति को, जो, जो उनके मार जो बारह चुने जाते हैं वो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है कि भारत के राष्ट्रपति को, देखो कह रहा है भारत के राष्ट्रपति को पद से हटाने की विधि क्या है? तो बेटा भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा आर्टिकल इकसठ के द्वारा उसे हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो भारत के जो उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है, उसका चुनाव संसद के दोनों सदनों के सदस्य करते हैं। संसद के दोनों सदनों के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं, ठीक है, यहाँ देखिए निर्वाचन नहीं, यहाँ देखिए ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर, यहाँ देखिए सी लॉक होगा, ठीक है, यहाँ बात करने वाले हैं सात ऑप्शन का सी होगा, ये देखिए ये वाला गलत हो जाएगा, डी नहीं होगा, निर्वाचित सदस्य नहीं होगा, ये देखोगा संसद और राज्यों के विधानसभाओं के सदस्य को द्वारा, ठीक है, तो संसद और राज्यों के विधानसभा, देखो संसद और दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य द्वारा नहीं होगा, क्यों? क्योंकि जो निर्वाचित सदस्य होगा वो तो राष्ट्रपति करता है, लेकिन उपराष्ट्रपति कौन करता है? संसद व राज्यसभा के विधानसभा, विधानसभा के जो होते हैं सदस्य, उनके द्वारा उपराष्ट्रपति को चुना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखिए, यहां बोला गया कि भारत के राष्ट्रपति की संकटकालीन शक्ति कितने प्रकार की होती है? तो आप कहोगे संकटकालीन जो शक्ति होती है राष्ट्रपति की वो तीन प्रकार की होती है, ठीक है, ठीक है, तीन प्रकार की होती है, राष्ट्रपति आपातकाल वगैरह लगाते हैं, वित्तीय आपातकाल, हम्म, वो चीज। तो ये तीन आर्टिकल बावन के तहत, तीन सौ बावन, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, ये होता है तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ये तीन आर्टिकल के थ्रू। और वित्त आपका जो वित्त आप कह सकते हैं वित्तीय जो आपातकाल लगता है वो आर्टिकल तीन सौ क्या लगता है तीन सौ साठ के तहत, ठीक है। और राष्ट्रपति आपातकाल लगता है राज्य में वो तीन सौ छप्पन के तहत लगता है, ठीक है, इस तरीके से आपको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है महाभियोग, देखो कह रहा है महाभियोग किसके विरुद्ध लगाया जा सकता है? तो महाभियोग बेटा देखो राष्ट्रपति के विरुद्ध लगाया जा सकता है, राष्ट्रपति जो होता है, ठीक है, के विरुद्ध लगाया जाता है महाभियोग। ऑप्शन नंबर नौ का जो रहने वाला है वो सी is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ बोला गया है, कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ बोला गया राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राष्ट्रपति का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। देखो दूसरा क्वेश्चन बोला गया है, ध्यान से देखेंगे, आपके लिए काफी इंपोर्टेंट होगा एग्जाम के लिए। यहाँ देखो बोला गया है देश में आपातकाल की घोषणा कौन करता है? तो वो राष्ट्रपति करता है और तीन प्रकार से कर सकता है। मैंने बोला था आर्टिकल तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ, ठीक है। आर्टिकल तीन सौ साठ अभी तक कभी नहीं लगा है भारत में, बाकी ये दोनों लग चुके हैं, राष्ट्रपति शासन भी लग चुका है, आपातकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि देखिए भारतीय सुरक्षा सेना का मुख्य सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति जो कहेगा वही सेना करेगी, तीनों सेनाएं सुरक्षा करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मंत्रिमंडल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो मंत्रिमंडल का जो कार्यकाल होता है वो पांच वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि मंत्रिमंडल में किन श्रेणियों के मंत्री होते हैं? तो जो कैबिनेट स्तर पर जो मंत्री होते हैं वो मंत्री परिषद के श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला राष्ट्रपति के पद के रिक्त होने पर उस पद का निर्वाचित करते समय कितने समय के अंदर, यहां बोला गया है देखिए अनिवार्य है, तो यदि किसी राष्ट्रपति को उसके पद से हटा दिया और महाभियोग के द्वारा, तो उसको दूसरा राष्ट्रपति कब तक बना सकते हो? दूसरा राष्ट्रपति छह महीने के भीतर आप राष्ट्रपति बनाएंगे नया, और तब तक उस पद को कौन संभालेगा? उपराष्ट्रपति संभालेगा, उस पद को उपराष्ट्रपति संभालता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है प्रधानमंत्री की नियुक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया यदि मुख्यमंत्री की पूछ ले तो कौन करता है? राज्यपाल करता है, ठीक है, याद रखना। यहाँ कह रहा है प्रधानमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो आप कहोगे लोकसभा के प्रति, लोकसभा का प्रथम सदस्य होता है, मुख्य सदस्य होता है राष्ट्र, ठीक है, याद रखना लोकसभा का। चलो यहाँ कह रहा है मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति। देखिए यहाँ कह रहा है राजनीति राजनीतिक भवन की आधारशिला किसके किसने सॉरी का, किसे कहा जाता है? जो रा, राजनीतिक भवन होता है उसकी जो आधारशिला बोला जाता है उसे मंत्री परिषद को बोला जाता है। मंत्री परिषद जो प्रधानमंत्री वगैरह होते हैं ना, प्रधानमंत्री और उनके जो मंत्री होते हैं उनकी बात करता है। यहाँ कह राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो बारह सदस्यों को करता है और अलग अलग क्षेत्र में करता है, साहित्य के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, इतिहास के क्षेत्र में, लॉर्ड लसन सबके क्षेत्र में, बारह क्षेत्र में करता है, ठीक है, याद रखना, चिकित्सालय के क्षेत्र में ऐसे। यहाँ कह राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनु अनुपस्थिति में राष्ट्रपति पद कौन संभालता है? यदि राष्ट्रपति भी नहीं है और उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो उस समय में कौन उस पद को संभालेगा? तो याद रखना सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश होता है वो उस समय राष्ट्रपति के पद को संभालता है, यदि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों नहीं है तो। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश याद रखना। ठीक है, <clears throat> चलो यहां बोला गया देखो संसद लोकसभा और राज्यसभा दो सदस्यों में, दो संसदों को मिलकर बनी होती है। देखो संसद किन से मिलकर बनी होती है कभी पूछ लेता है, तो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर संसद बनी होती है। ठीक है, पार्लियामेंट से बोला जाता है। नेक्स्ट को यहां देखो पहला क्वेश्चन यहां बोला गया लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है। तो लोकसभा में जो अधिकतम संख्या हो सकती है वो कितनी हो सकती है आपको बताना है। लोकसभा में अधिकतम संख्या पांच सौ बावन हो सकती है। ऑप्शन नंबर जिसने बी को लॉक किया परम सत्य आंसर है। लोकसभा के सदस्यों की न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी होती है? जो लोकसभा के सदस्य होते हैं उनकी न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो आप कहोगे वो होती है पच्चीस वर्ष का। यदि कोई व्यक्ति है तो वो क्या है, लोकसभा के सदस्य बन सकता है। या कह रहे लोकसभा के लिए मतदान की न्यूनतम आयु कितनी है? तो लोकसभा के मतदान जो कह सकते हैं लोकसभा के जो मतदान की न्यूनतम जो आयु होती है वो होती है अट्ठारह वर्ष। अठारह वर्ष के हैं तो आप लोकसभा के चुनाव में मत दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्यसभा के सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होती है? यदि राज्यसभा के आप सदस्य बनना चाहते हैं तो तीस वर्ष राज्यसभा की होती है, इस बात को याद रखेंगे तीस वर्ष होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला संघीय कार्यपालिका किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? संघीय कार्यपालिका किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो संघीय जो कार्यपालिका होता है, संघीय कार्यपालिका की बात की जा रही है तो वो किसके प्रति? तो <clears throat> आप कहोगे लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सामान्य बजट संसद में प्रस्तुत किया जाता है। ये सामान्य जो बजट होता है वो संसद में प्रस्तुत किया जाता है, तो आप कहोगे वित्त मंत्री के द्वारा किया जाता है, वित्त मंत्री के द्वारा किया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार देखेंगे सभी लोग। यहां बोला गया है कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो राज्यसभा का जो पदेन अध्यक्ष होता है वो उपराष्ट्रपति होता है। राज्यसभा का याद रखना उपराष्ट्रपति होता है। लोकसभा का कार्यकाल कितना वर्ष का होता है? तो लोकसभा का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। राज्यसभा के कार्यकाल की बात करें तो एक दिन बढ़ा देना, छह वर्ष हो जाएगा। चलो हाँ, एक वर्ष बढ़ा देना, मैं एक दिन की बात कर रहा हूं, ऐसा नहीं, एक वर्ष बढ़ा देंगे। राज्यसभा के सदस्यों की न्यूनतम आयु कितनी होती है चुनने की? आप हुए तीस वर्ष, बाकी लोकसभा की पच्चीस वर्ष। राज्यसभा के सदस्यों की कार्यकाल कितना होता है? छह वर्ष, लोकसभा के पांच वर्ष। ठीक है ना, समझ रहे हैं मेरी बात। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी भी अधिनियम को कानून बनाने के लिए कोई अधिनियम हमने पारित किया और उस पर कानून बनाने के लिए किस सदन के स्वीकृति आवश्यक है? तो किस सदन की? तो आपको सदन, दोनों सदन और राष्ट्रपति की स्वीकृति अधिक है। यदि हमने कोई कानून बनाया कि भाई भारत में ऐसा होने वाला है तो उसके लिए किसकी परमिशन लेनी पड़ेगी, तभी तो वो कानून कानून लॉन्च होगा। तो आप कहोगे राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा, इन तीनों की आपको क्या लेना पड़ेगा, परमिशन लेनी पड़ेगी। यदि सभी लोग उस पे एक बटे चार लोग, एक बटे चार होते हैं लोग, उस पे हस्ताक्षर कर देते हैं तो वो संसद में पेश हो जाता है, मतलब कि वो कानून पारित हो जाता है। ठीक है, अब यहां बोला गया एक होता है विधेयक संसद के किस सदन के सदन में प्रस्तुत होते हैं। तो जो विधेयक होते हैं, विधेयक को कानून बोला जाता है। सो सदन के किस, कह रहा है संसद के किस सदन में प्रस्तुत होते हैं, तो आपको क्या जो विधेयक होता है वो सदन में कह रहा है किस संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत हो सकता है, चाहे वो लोकसभा हो या फिर राज्यसभा हो। कोई रखनी अपनी चाहता है कि भाई ये कानून लाया जाए तो वो रख सकता है। उसके बाद में यदि इस बात पे सब लोग सहमति जताते हैं तो फिर विधेयक, विधेयक होता है ना, जो कानून होता है तो वो पारित होता है, वो अधिनियम में पारित हो जाता है। विधेयक हमारी विधि होती है, हमने बनाई, उसके बाद में जब हो जाता है तो अधिनियम बन जाता है वो। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया कि धन विधेयक किस सदन में प्रस्तुत होते हैं। तो धन विधेयक जो होते हैं वो लोकसभा में, केवल लोकसभा में, धन विधेयक की जब बात की जाती है तो केवल लोकसभा में पारित होते हैं, ये प्रस्तुत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो आपको अधिकतम संख्या जो होती है वो होती है 250, मतलब कि 250। राज्यसभा के पदेन सभापति होते हैं तो आपको भारत का उपराष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है संसद के दोनों सदन की प्रस्तुत बैठक के अध्यक्षता कौन करता है? तो संसद के दोनों सदन की जो प्रस्तुत बैठकता होती है वो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ठीक है, लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोक स्पीकर करता है। लोकसभा का जो अध्यक्षता होता है सबसे बड़ा कौन होता है लोकसभा में? तो आपको लोकसभा स्पीकर होता है, भाई तो होता है लोकसभा का स्पीकर, स्पीकर बोला जाता है। वो आपने देखा होगा एक साइड में ऊपर बैठा है, अरे गुरुजी बैठो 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 कहते हैं ना, बैठो बैठो शांत रहो शांत रहो, तो वो हाँ वो होता है स्पीकर। चलो यहां बोला गया है कोई विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं, ये किसका निर्णय कौन करता है? तो आपको लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ये जो कोई विधेयक है वो वित्त विधेयक है या फिर नहीं है, इसका निर्णय कौन करेगा? लोकसभा का अध्यक्ष करेगा। ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को? चलो यहां कह रहा है संसद में समान बजट कौन प्रस्तुत करता है? तो संसद में जो समान बजट प्रस्तुत करता है वो वित्त मंत्री करता है, याद रखना वित्त मंत्री करता है, मैंने पहले बता चुका हूं। अब कुछ क्वेश्चन बनते हैं राज्यसभा एवं विधानसभा से रिलेटेड। अब राज्यसभा और विधानसभा को पढ़ लो, ये राज्यसभा और राज्य से रिलेटेड है विधानसभा। अब यहां कह रहा है राज्यपाल, देखो कह रहा है राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो आपको राष्ट्रपति करता है। राज्यपाल की नियुक्ति तो राष्ट्रपति करेगा, इस बात को आप याद रखिएगा। ठीक है, कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। और यहां कह रहा है राज्यपाल राज्यपाल को पद से हटाया जा सकता है। तो राष्ट्र, राज्यपाल को पद से कौन हटाएगा? तो आपको वो भी राष्ट्रपति ही हटाएगा, ठीक है। राष्ट्रपति उसको निर्वाचित करता है और राज्यपाल को राष्ट्रपति के पद से हटाया भी जा सकता है। यहां कह रहा है राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो आपको राज्यपाल का जो कार्यकाल होता है वो छह वर्ष का होता, सॉरी पांच वर्ष का होता है। राज्यपाल का पांच वर्ष का होता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? एक को, एक को राइट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया पांच वर्ष का राज्यपाल का कार्यकाल होता है। यहां कह रहा है राज्यसभा की बात करें तो छह वर्ष का होता है, ठीक है। राज्यपाल की बात करें तो पांच वर्ष का। यहां कह रहा है राज्यपाल पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है, तो पूर्ण रूप से किसमें उत्तरदायी होता है राज्यपाल, बताइए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो आपको के राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है, राष्ट्रपति के प्रति। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखिए यहां क्या है, राज्यपाल द्वारा जारी किए अध्यादेश को बाद में किसकी स्वीकृति की आवश्यकता होती है? मान लीजिए राज्यपाल ने कोई अध्यादेश जारी किया, मतलब कोई कानून लाना चाह रहे हैं वो, और उसके बाद में तो किसकी जरूरत होगी उसको स्वीकृत करने की? तो विधानमंडल की। तो किसकी? विधानमंडल की उसको जरूरत होगी, विधानमंडल उसको स्वीकृत कर लेता है, तब उसके बाद में उसको अध्यादेश जारी कर दिया जाता है, ठीक है। यहां देखिए बोला गया है नेक्स्ट क्वेश्चन, यहां कह रहा है संघ सूची में कितने विषय होते हैं? संघ सूची में विषय की बात की जा रही है, तो संघ सूची में मैंने आपको बताया सत्तानवे विषय होते हैं <clears throat> संघ सूची में, राज्य सूची में छियासठ, ठीक है, समझ रहे हो, छियासठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, राज्य सूची के अंतर्गत विषय कितने हैं? छियासठ है। यहाँ कह रहा है समवर्ती सूची के उल्लेखित विषय का किसका क्षेत्र है? तो आप कहोगे जो संघ सूची होती है वो आप दो, मतलब केंद्र और राज्य दोनों सरकार के बारे में जो विषय के बारे में सोचता है वो समवर्ती सूची के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है, समझ रहे हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया, देखो यहाँ देखिए ध्यान से इसको देखिए, यहाँ कह रहा है विधानमंडल का पत्र, विधानमंडल का सत्र ना होने की स्थिति में राज्य में अध्यादेश पारित करने का अधिकार किसको है? तो राज्यपाल को है। यदि विधानमंडल का सत्र ना होने की स्थिति में तो राज्यपाल क्या करेगा? अध्यादेश जारी कर देगा। और वही बोला गया है कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद में राज्यपाल द्वारा मनोनीत किए गए सदस्यों की संख्या कितनी होती है? बारह होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि राज्य में मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, मैंने पहले बता चुका हूं। कितने वर्ष के लिए? पांच वर्ष के लिए करता है, ठीक है। नियुक्ति का मतलब होता है शपथ कौन दिलाता है, वही तो राज्यपाल दिलाता है। यहां कह रहा है सरकारी आयोग किससे संबंधित है? तो आपको ये राज्य, केंद्र और राज्य दोनों से संबंधित है सरकारी आयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है समवर्ती सूची के किसी भी विषय पर विवाद की स्थिति उत्पन्न होने पर निर्णय मान्य होगा, तो आपको केंद्र का निर्णय मान्य होगा। यदि राज्य समवर्ती सूची है, किसी ने समवर्ती सूची के अंदर वन को रखा जाता है, मान लो अब वन में कोई दिक्कत आ रही है, ठीक है, समझ रहे हो, समवर्ती सूची में रखने वाले जो भी होते हैं, यदि उनमें विवाद दोनों राज्य सरकार क्या कहती है मैं ये कानून बनाना चाहती हूँ उस पर, केंद्र सरकार कह रहा है मैं ये कानून बनाना चाहता हूं, तो मानेगी किसकी? केंद्र सरकार की मानी जाएगी, ठीक है। यदि दोनों सहमत होते हैं तो भी बात वही है, और ना होते तो भी बात वही है। चलो निर्णय जो होगा, अंतिम निर्णय जो होगा वो किसका होगा? केंद्र सरकार का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां कह रहा है केंद्र और राज्य के मध्य करों का जो विभाजन होता है वो कौन करता है?
आप कहोगे वित्त आयोग करता है राज्य और केंद्र के जो मध्य कर होते हैं, जो कर होते हैं, भाई भाई इतना टैक्स इसको दिया मैंने, इतना टैक्स इसको आया, वो वित्त आयोग के अंतर्गत रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि भारत में राज्यों की संख्या कुल, यहां तो देखो अट्ठाईस हो गए, तो पहले उनतीस थी, अट्ठाईस बोलेंगे, ठीक है। चलो यहाँ थोड़ा गड़बड़ टेंगे हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ बोला गया है, यहाँ मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन है, कौन होता है मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है, आपको बताना है। मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है, तो आपको वो होता है प्रधानमंत्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि भारत के किस राज्य में, भारत के किस राज्य में दो सद, दो सदनात्मक कैसे व्यवस्था पालिका है, तो आपको उत्तर प्रदेश में क्या है, दो सदनात्मक कह सकते हैं व्यवस्था पालिका है, ठीक है, व्यवस्था पालिका बोला जाता है इसको, तो ऑप्शन नंबर उत्तर प्रदेश में। यहां देखो आठ सातवीं यूनिट को देखिए, इसमें सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बने हैं। सुप्रीम कोर्ट मतलब कि हम बोलते हैं सर्वोच्च न्यायालय को। अब सर्वोच्च न्यायालय से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे तो इसमें क्या बोलेगा कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की सेवा नियुक्ति की आयु क्या होती है, तो कब तक वो सेवा कर सकता है, तो आपको पता है, ठीक है। हाँ, सेवा नियुक्ति की आयु क्या है आपको बताना है, तो वो होती है पैंसठ वर्ष, पैंसठ वर्ष वो सेवा नियुक्ति कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति की जा सकती है, तो सर्वोच्च न्यायालय की जो न्यायाधीश की नियुक्ति करता है वो राष्ट्रपति करता है, याद रखना। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो रहा है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को अबद कह सकते हैं अपदस्थ करने का अधिकार किसे है, अपदस्थ का मतलब अपदस्थ करने का अधिकार किसको है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को, तो आपको वो होता है संसद को। ऑप्शन नंबर किसको होंगे, ऑप्शन नंबर जो है डी की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट बोला गया, तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य अधिकारी की रक्षा के लिए जो पांच प्रकार के लेख जारी करता है उनमें से सबसे महत्वपूर्ण कौन सा है, तो आप याद रखना पांच प्रकार के रिट जारी करता है, रिट जिसे कहते हैं, रिट जारी करता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। यदि कोई हमारा क्या करता है, उल्लंघन करता है, कौन करता है, उल्लंघन, ठीक है। तो यहां बोला गया कौन रिट जारी करता है, तो आप कहोगे सबसे जो है वो है बंदी प्रतिरक्षीकरण। बंदी प्रतिरक्षीकरण है जो, ये सबसे महत्वपूर्ण रिट जारी करता है, परमादेश वगैरह नहीं, बंदी प्रतिरक्षणकरण, ठीक है, प्रतिरक्षीकरण जो कह सकते हैं प्रतिरक्षीकरण होता है। तो इसमें जब भी कोई बंदी होता है तो मतलब आर्टिकल ट्वेंटी बोलता है कि भाई पुलिस कोई तुम्हें गिरफ्तार करके ले जाती है तो चौबीस घंटे के अंदर वो न्याय मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं करती है, तो आप ये अपना सिस्टम कह सकते हो। तो ये चीज होती है, तो वो चीज यहाँ बंदी सबसे महत्वपूर्ण ये लेख है, तो जो सुप्रीम कोर्ट रिट जारी करता है, और उसके बाद क्या हो जाएगा, उसके खिलाफ हो जाएगा कानून, मतलब कि उसको एक्शन ले लिया जाएगा। यदि वो आपको मान लीजिए आर्टिकल ट्वेंटी बोलता है कि भाई देखो यदि आप आप लोग को पुलिस वाले ने गिरफ्तार किया और वो आपको जेल में रखा है और आपको ना किसी से मिलने दे रहा है, तो ये गलत है, आपका उल्लंघन कर रहा है। आपका अधिकार है, आप अपने वकील से मिल सकते हो, राय ले सकते हो, अपने वकील को अपने घर वालों को बता सकते हो कि मुझे पुलिस वालों ने पकड़ लिया है, वो करने देंगे, फोन खुद देंगे कि भाई फोन करके बोल दो अपने घर वालों से कि मुझे ऐसा ऐसा हुआ है। यदि वो नहीं देते तो आप उसको ये आर्टिकल याद दिला दो, वो समझ जाएगा कि भाई यह कुछ है बंदा, वो जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद रिक्त हो तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति पद के कर्तव्य का निर्वहन कौन करेगा? बताइए। यदि राष्ट्रपति और दोनों है तो मैंने कहा ना सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश मुख्य न्यायाधीश करता है, तो ऑप्शन नंबर सी को लॉक करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मुख्य न्यायाधीश होता है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति कोई नहीं है भारत में, दोनों ने त्याग दिया अपना पद पद तो क्या करेंगे, तो उसमें जो मुख्य न्यायाधीश होगा वो उस पद को देखेगा भाई क्या करना है मुझे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो आपको सर्वोच्च न्यायालय जो स्थित है, सुप्रीम कोर्ट कहाँ स्थित है? आपको बताया नई दिल्ली में स्थित है, तो नई दिल्ली लगा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि संविधान की रक्षा की जिम्मेदारी किसको है? तो संविधान की जो रक्षा की जिम्मेदारी जो होती है वो होती है बेटा सर्वोच्च न्यायालय को, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक करना, सर्वोच्च न्यायालय को होती है कि रक्षा की जिम्मेदारी किसकी? संविधान की। वो संविधान का कोई उल्लंघन तो नहीं कर रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट उस पर सजा सुनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। यह कह रहा है केंद्र व राज्य के बीच विवाद और राज्य के मध्य विवाद और मौलिक अधिकार की रक्षा, ये सुप्रीम कोर्ट के किस अधिकार क्षेत्र में आता है? तो आपको प्रारंभिक क्षेत्र अधिकार में आता है। भैया कोई भी आपके विवाद कर रहा है, ठीक है, राज्य केंद्र में और मौलिक अधिकार की रक्षा नहीं कर रहा है, तो उसमें आपको प्रारंभिक क्षेत्र अधिकार में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायालय के निर्णय किस पर आधारित होते हैं? तो आपको के बहुमत पर होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय किस पर आधारित होते हैं? तो बहुमत पर होते हैं। यहां कह रहा है सर्व संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई, ठीक है, कितने न्यायाधीश करते हैं? तो आप कहोगे जो संवैधानिक जो संवैधानिक प्रश्न होता है यदि उसकी सुनवाई की जाती है तो कम से कम पांच न्यायाधीश उसकी सुनवाई करेंगे और जो निर्णय निकलेगा उसके बाद आपको एक्सप्लेन किया जाएगा। यहां कह रहा है लोकतंत्र के किस प्रकार के न्यायालय की आवश्यकता होती है? कह रहा है लोकतंत्र के किस प्रकार के न्यायालय की आवश्यकता होती है? तो आपको स्वतंत्र और निष्पक्ष जो होता है उसकी आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है किसी शा, किसी शासन की श्रेष्ठता जांचने के लिए उसकी न्याय व्यवस्था की निपुणता से बढ़कर कोई अन्य कसौटी नहीं है, ये कथन किसका है? तो आप कहोगे ये था वार्ड ब्राइस का, लॉर्ड ब्राइस का था, लॉर्ड्स, ठीक है, लॉर्ड ब्राइस। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है ब्राइस, तो ऑप्शन नंबर जिसने ब्राइट होगा लॉर्ड ब्राइस का है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया यदि न्याय का दीप अंधेरे में बुझ बुझ जाए तो वह अंधेरा कि, कितना होगा? मतलब कह रहा है यदि न्याय का दीप अंधेरे में बुझ जाए तो वह अंधेरा कितना होगा?
इसकी कल्पना नहीं की जा सकती, ठीक है, तो ये कथन किसका है? तो ये भी लॉर्ड ब्राइस का है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त कितने न्यायाधीश हो सकते हैं? तो आपको 30 न्यायाधीश हो सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, मतलब मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त 30 और हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यहाँ ध्यान से देखेंगे, नमा क्वेश्चन बोला गया है, तर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। और तख्त जो होता है तर्थ, तर्थ जो न्यायाधीश किस न्यायालय की नियुक्ति की जा सकते हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय में, मतलब तर्थ जो होते हैं मतलब इमरजेंसी में, इमरजेंसी में कोई क्या होता है, न्यायाधीश यदि नहीं है, सुनवाई नहीं कर रहे हैं, तो जो रिटायर हो चुके हैं उन न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है कि भाई सुना दो कुछ, जो भी सुनाना है तुम्हें, काफी दिनों से तुम्हें वो है, तो ये चीज है। जैसे कि आपको पता होगा एक मतलब कि रिटायर होने के लिए कुछ थोड़े दिन रह गए थे, वो कौन से न्यायाधीश थे जिन्होंने राम मंदिर का फाइनल रिजल्ट सुनाया था, मतलब फाइनल स्टेटमेंट सुनाया था, वो चीज है। यहाँ देखो ध्यान से देखो, यहाँ कह रहा है वास्तविकता, वास्तविकता, वास्तविक, वास्तविकता में यहाँ बोला गया राज्य का जो कार्यपालिका अध्यक्ष कौन होता है? वास्तविकता में जो राज्य का कार्यपालिका जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? <clears throat> देखिए वो होता है बेटा मुख्यमंत्री। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है राज्यपालिका का नाम मात्र का अध्यक्ष कौन है? तो राज्यपालिका का नाम मात्र का जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? तो आपको वो होता है राज्यपाल, ठीक है। राज्यपालिका में जो नाम मात्र का अध्यक्ष होता है वो राज्यपाल होता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ देखो बोला गया है बिना विधान कह रहा है बिना विधानमंडल का सदस्य हुए कोई व्यक्ति अपनी नियुक्ति के पश्चात अधिकतम कितने समय तक मंत्री परिषद रह सकता है? तो आप कहोगे छह महीने तक मंत्री बन सकता है, उसके बाद में उसे कोई पद लिखना पड़ेगा कि भाई कुछ ना कुछ पद का। कह रहा है उच्च न्यायालय, कह रहा है उच्च न्यायालय, उच्च का मतलब क्या होता है? सर्वोच्च मतलब सुप्रीम कोर्ट, उच्च न्यायालय का मतलब हाई कोर्ट, ठीक है, हाई कोर्ट बोलेंगे उच्च न्यायालय को। मैं मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो बेटा बेटा जो यदि बात करो देखो हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट में जो करता है वो करता है बेटा, ठीक है, वो राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ठीक है। हाई कोर्ट के भी न्यायाधीश की या फिर अन्य न्यायाधीश की जो नियुक्ति करता है वो राष्ट्रपति ही करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है हाई कोर्ट के मतलब कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवा नियुक्ति आयु कितनी होती है? तो आपको बासठ वर्ष होती है। सुप्रीम कोर्ट की कितनी थी? पैंसठ वर्ष थी। सुप्रीम कोर्ट की पैंसठ वर्ष और न्यायाधीश की बासठ वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्याय उच्च न्यायालय, कह रहा है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है, तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कौन हटा सकता है? तो आप कहोगे सदन के, संसद के दोनों सदनों द्वारा हटाया जा सकता है। संसद के दोनों सदनों द्वारा, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे कि भैया हाई कोर्ट का कोई न्यायाधीश है और उसको हटाना है तो सदन के दोनों सदनों द्वारा हटा सकते हैं, लेकिन उसको राष्ट्रपति हटा सकता है। समझ रहे हो ना? चलो उसके बाद क्या होगा, देखिए सातवां क्वेश्चन को देखेंगे, यहां बोला जा रहा है कि उच्च न्यायालय के वेतन और भत्ते किस पर आधारित होते हैं? तो उच्च न्यायालय के वेतन और भत्ते किस पर आधारित होते हैं बताइए। सातवें क्वेश्चन का आंसर होगा वो होगा राज्य के राज्य की जो संचित नीति होती है उस पर आधारित होते हैं। तो संचित नीति, हाई कोर्ट का जो वेतन और भत्ता होता है तो राज्य के संचित नीति पर आधारित होता है, ठीक है। चलो यहां बोला गया है, देखिए इस क्वेश्चन को देखेंगे एक बार। पहला क्वेश्चन है कि राज्य मंत्री जो मंत्री परिषद अपने कार्यों के लिए कितने कि, कह रहा है किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो आपको विधानसभा के। तो राज्य के जो मंत्री होते हैं वो कार्य किसके थ्रू करते हैं? तो विधानसभा के। यहाँ कह रहा है मंत्री, कह रहा है मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो वो भी विधानसभा के ही होता है, ठीक है। विधानसभा का मुख्य अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया राज्य का उच्च न्यायाधीश उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो आपको इलाहाबाद प्रयागराज में है, सुप्रीम कोर्ट नई दिल्ली में है और इलाहाबाद में हाई कोर्ट है, कहते हैं ना यूपी का राज्य का, उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं। यहाँ कह रहा है राज्यपाल, यहाँ कह रहा है देखो राज्यपाल न्यायाधीश की नियुक्ति किसके परामर्श से करता है? राज्यपाल होता है कोई न्यायाधीश की यदि नियुक्ति करता है तो किसके? तो आप कहोगे मुख्य न्याय न्यायालय के, देखो कह रहा है हाई कोर्ट के, हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश के निर्धांश के अनुसार, सॉरी यहाँ बोला गया है राज्यपाल जो होता है वो न्यायाधीश की नियुक्ति किसके परामर्श से करता है? जो नियुक्ति करेगा तो किसके परामर्श से करेगा? तो आप कहोगे वो करता है मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से, ठीक है। तो हाई कोर्ट का जो मुख्य मुख्य न्यायाधीश होता है तो उसके ही परामर्श से वो और न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि राज्यपाल केवल संवैधानिक प्रधान है जिसके पास वास्तविक प्रशासन में हस्तक्षेप करने की कोई शक्ति नहीं है, ये कथन किसका है? तो जो कथन था कि राज्यपाल केवल एक संवैधानिक प्रधान है, उसे किसी के वास्तविक प्रशासन में, ठीक है, हस्तक्षेप करने की कोई शक्ति नहीं है कि भाई ये कर दो वो कर दो, ऐसा कुछ नहीं शक्ति राष्ट्रपति को नहीं है। तो ये ये कथन किसने, ये किसने कहा था? तो आप वो श्री टी टी कृष्णा मचा कह सकते हैं कृष्णमाचारी ने कहा था। ऑप्शन नंबर यहाँ बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक बार इस क्वेश्चन को, यहाँ बोला गया राज्यपाल मंत्री मंडल का सूझबूझ वाला परामर्शदाता है, मतलब सूझबूझ करता है, तो राज्य की अशांत राजनीति की शांत वातावरण पैदा कर सकता है। इस कथन को किसने कहा था? तो आप कहेंगे ये कहा था एम बी पायली ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर एम बी पायली कहा था। तो ये था। नेक्स्ट क्वेश्चन को याद करेंगे, यहाँ देखो आठवीं यूनिट में आ गई है, आठवीं यूनिट को देख लीजिए। यहाँ बोला गया है कि समृद्धि सूची में सम्मिलित विषयों पर किसका क्षेत्रकार है, मतलब क्षेत्राधिकार किसका है, मतलब समवर्ती सूची जो बोला गया है तो आपको बताया समवर्ती सूची में राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों अपना विधि बना सकती है, कानून बना सकती है समवर्ती सूची के अंदर। राज्य सूची में राज्य बना सकता है, केंद्र सूची में केंद्र बना सकता है और समवर्ती सूची में दोनों बना सकते हैं। बात खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, चुनाव आयोग की स्थापना किस अनुच्छेद के आधार पर की गई? तो चुनाव आयोग की जो स्थापना की गई थी वो कौन से आर्टिकल के थ्रू की गई थी? तो आपको पता होगा वो की गई थी 324 के थ्रू। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है, देखो 24 से हो जाएगा, चौबीस से चौबीस चुनाव कहते हैं, चुनाव आयोग चौबीस चौबीस चुनाव, चुनाव 24 हो जाएगा, चुनाव आयोग तो 24 आए, 324 आर्टिकल के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, राजनीतिक दलों की, दलों को समानता प्रदान करते हैं, तो राजनीतिक दलों को समानता कौन प्रदान करता है? तो दसवें क्वेश्चन का हो जाएगा चुनाव आयोग करता है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मतदाता जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो मतदाता जागरूकता जो दिवस मनाया जाता है वो 25 जनवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, उन्नीस सौ नवासी में जो इकसठवें संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है, उसमें आयु कितनी कर दी गई थी? मतलब पहले थी 18, सॉरी पहले क्या थी, घट घट कर कर दी गई थी। कितनी आयु कर दी गई थी? संविधान संशोधन में आयु की सीमा कितनी निर्धारित की गई थी? तो आप कहोगे वो की गई थी अठारह, अठारह वर्ष कर दी गई थी, ठीक है, अठारह वर्ष कर दी, घटा के मतलब इक्कीस थी, उसके बाद अठारह कर दी गई मतदाता करने की जो निर्धारित होगी। संविधान संशोधन इकसठ के थ्रू हुआ था, वो 1989 में हुआ था, ठीक है, और अठारह वर्ष का इक्कीस से घटकर अठारह कर दी गई थी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया, पहले इक्कीस वर्ष के लोग वोट डालते थे, उसके बाद में अठारह वर्ष के वोट, वोट डालना प्रारंभ कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद में बोला गया है, देखो आदिवासी समुदाय को अपनी भाषा और संस्कृति को सुरक्षित कर रखने का अधिकार किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो आपको आदिवासी जो समुदाय को अपनी भाषा और संस्कृति की सुरक्षा करने का जो अधिकार दिया गया है वो दिया गया है हमारा आर्टिकल कौन सा, उनतीस के तहत। कहते हैं हमारा क्या है, धर्म का अधिकार है, मतलब अपनी संस्कृति भाषा का अधिकार, तो वो आर्टिकल उनतीस में दे रखा है कि भाई अपनी जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं वो अपनी भाषा और संस्कृति का सुरक्षित अधिकार है उनको रक्षा करने का, तो वो आर्टिकल उनतीस के थ्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, आदिवासी बहुल राज्य क्या है? बहुल राज्य बताइए आदिवासी का, तो आप कहोगे वो है बेटा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में आदिवासी जो होते हैं, ठीक है, वो उनका बहुल राज्य बोला जाता है। चलो मध्य प्रदेश को यहां देखो बोला गया कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो वो राष्ट्रपति करता है। और साथ ही साथ बोला गया है केंद्र और राज्य के मध्य वित्त संबंध का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो वित्तीय आयोग के द्वारा किया जाता है। तो ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे। ये वीडियो का पार्ट टू था, पार्ट पहले मैंने पहले से अपलोड कर रखा है, जाके आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। MCQ first paper, first year, second year, third year most important, वहां से बाहर कुछ नहीं आएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching video, bye bye.